दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ आप अच्छे ही होंगे। दोस्तों, आज मैं आप लोग के लिए अंग्रेजी में बातचीत करने वाला वीडियो लेके आए हुए हैं, क्योंकि दोस्तों बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट होते हैं जिनका सपना होता है कि हम अंग्रेजी में बात करें। तो दोस्तों, इन वीडियो को आप शुरू से लेकर लास्ट तक देखेंगे तो आपको बहुत कुछ समझ में आएगा और आप भी अंग्रेजी में बात करने की शुरुआत कर देंगे। दोस्तों, ये जो वीडियो बनाया गया है, ये वीडियो एक जो लड़का है वो अपने पिताजी से आ, कहीं जाने का यानी घूमने जाने के लिए वो परमिशन ले रहा है। तो इस पर आधारित ये वीडियो है, इसको शुरू से लेकर लास्ट तक देखें, आपको अच्छे से समझ में आएगा वो वो अपने पिताजी से क्या बात कर रहा है और उसके पिताजी क्या उन, उसको बोल रहे हैं। तो दोस्तों इसी पर स्टार्ट करते हैं। तो seeking permission for going on a trip, seeking seeking permission इसका अर्थ होता है सैर पर जाने के लिए, और for going on a trip यानी सैर पर जाने के लिए परमिशन। सन यानी लड़का, गुड मॉर्निंग पापा, नमस्ते पापा, यानी लड़का बोलता है गुड मॉर्निंग पापा। गुड मॉर्निंग का अर्थ होता है नमस्ते और पापा का अर्थ होता है पिताजी, यानी नमस्ते पिताजी। तो फादर बोलते हैं यानी उसके पिताजी बोलते हैं गुड मॉर्निंग सन, नमस्ते सन। गुड मॉर्निंग का अर्थ होता है नमस्ते और सन का अर्थ होता है लड़का, है ना, नमस्ते सन या खुश रहो बेटा। तो फादर बोलते हैं why did not you go to school today, यानी तुम आज स्कूल क्यों नहीं गए। व्हाई का अर्थ होता है क्यों, डिड नॉट नहीं, है ना, यू का अर्थ होता है तुम, गो टू स्कूल स्कूल जाना, गो टू स्कूल का अर्थ होता है स्कूल जाना, टुडे, टुडे का अर्थ होता है आज, यानी कि आज तुम स्कूल क्यों नहीं गए। तो सन यानी उसका लड़का बोलता है yes I am going to dress up for that. Yes का अर्थ होता है हाँ, आई का अर्थ होता है मैं, एम का अर्थ होता है हूँ, गोइंग टू ड्रेस यानी मैं जाने के लिए तैयार हो रहा हूँ, फॉर डैट यानी हम जाने वाले हैं ना वहां, इसी के लिए हम तैयार हो रहे हैं। तो फादर बोलते हैं how are your studies going on, तुम्हारी जो पढ़ाई है वो कैसी चल रही है। हाउ का अर्थ होता है कैसा, आर का अर्थ होता है, योर स्टडीज तुम्हारी पढ़ाई या अध्ययन, गोइंग ऑन कैसी चल रही है तुम्हारी पढ़ाई। तो सन बोलता है, लड़का बोलता है, सन का मतलब होता है लड़का यानी बेटा, my school is organising an educational trip to Rajasthan, मेरे स्कूल राजस्थान की एक शैक्षणिक सैर का आयोजन कर रहा है। माय स्कूल का अर्थ होता है मेरा विद्यालय, इज का अर्थ होता है ऑर्गेनाइजिंग, ऑर्गेनाइजिंग का अर्थ होता है आयोजन करना। एंड एजुकेशनल, एजुकेशनल का अर्थ होता है शैक्षणिक। ट्रिप, ट्रिप का अर्थ होता है सैर। टू राजस्थान यानी राजस्थान के लिए मेरे स्कूल एक सैर करने की योजना कर रहा है, है ना। तो फादर बोलते हैं दैट्स वंडरफुल, ये बहुत अद्भुत है, है ना, आश्चर्यजनक है। How long is the trip, यह सैर कितने दिनों का है। हाउ का अर्थ होता है कितना, लॉन्ग का अर्थ होता है लंबा, इज का अर्थ होता है, ट्रिप का अर्थ होता है सैर। ये जो सैर है ये कितने दिनों का है यानी कितने लंबे समय का है। तो सन बोलता है यानी लड़का बोलता है इट्स फिफ्टीन डेज ट्रिप, यह जो ट्रिप है यानी ये जो सैर है पंद्रह दिनों का है। फिफ्टीन का अर्थ होता है पंद्रह और डेज का अर्थ होता है दिन, ट्रिप का अर्थ होता है सैर, यानी ये जो सैर है ये पंद्रह दिनों का है। तो फादर बोलते हैं आर यू नॉट गोइंग, क्या तुम नहीं जा रहे हो। अब दोस्तों यहाँ पे आर पहले लग गया तो इस, ये क्वेश्चन कर रहा है, है ना, ये क्वेश्चन हो गया। तो आर यू नॉट गोइंग, क्या तुम नहीं जा रहे हो। तो सन बोलता है, लड़का बोलता है आई वांट टू, मैं जाना तो चाहता हूँ, बट लेकिन। तो फादर बोलते हैं these trips are full of knowledge, ये जो तुम्हारा जो सैर है ना ये पूरे ज्ञानों से, ज्ञान से भरा हुआ है। दीज ट्रिप्स का अर्थ होता है ये सैर, ये सैर, आर का अर्थ होता है फुल का अर्थ होता है पूरा, ऑफ नॉलेज, नॉलेज का अर्थ होता है ज्ञान। ये जो तुम्हारा जो सैर है ना पूरा ज्ञान से भरा हुआ है। You should not miss them, तुम इन्हें खोना नहीं चाहिए, तुम्हें इन्हें खोना नहीं चाहिए। यू शुड नॉट का अर्थ होता है तुम्हें नहीं चाहिए, मिस, मिस का अर्थ होता है खोना, देम का अर्थ होता है इन्हें, यानी तुम्हें इन्हें खोना नहीं चाहिए। तो, तो लड़का बोलता है, सन बोलता है we have been asked to deposit fifteen hundred rupees for registration, हमें निबंधन के लिए पंद्रह सौ रुपये जमा करने को कहा गया है। वी हैव बीन आस्क्ड, है ना, हमसे पूछा गया है टू डिपॉजिट, डिपॉजिट का अर्थ होता है जमा करना, फिफ्टीन हंड्रेड पंद्रह सौ रुपये फॉर ऑर्गन फॉर रजिस्ट्रेशन, यानी वहाँ जो रजिस्ट्रेशन जो हो रहा है इसके लिए हमें पंद्रह सौ रुपये जमा करने को कहा गया है। तो फादर, फादर का अर्थ होता है पिताजी, यानी पिताजी बोलते हैं take it from your mother, इसे अपनी माँ से ले लो। टेक का अर्थ होता है लेना, इट फ्रॉम, फ्रॉम का अर्थ होता है से, इट का अर्थ होता है यह, योर मदर तुम्हारी माँ यानी अपनी माँ, तुम इसे अपनी माँ से ले लो। गो जाओ, एंड हैव फन और इंजॉय करो, मजे लो।
फन का अर्थ होता है एंजॉय, मजा, है ना। गो एंड हैव फन, जाओ और मजे करो। सन, लड़का बोलता है thank you, thanks a lot of पापा, बहुत बहुत धन्यवाद पिताजी। यू आर द बेस्ट, आप बहुत अच्छे हैं। तो दोस्तों अभी हम आप लोग को एक पिताजी और एक उनके लड़के के बीच बातचीत के बारे में आपको हिंदी करके बताए थे। वो जो लड़का था वो एक ट्रिप पे जाना चाह रहा था, तो वो अपने पिताजी से इसके बारे में वो बात कर रहा था। तो दोस्तों आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिए होंगे और हम इसी प्रकार का आगे का जो वीडियोज़ है हम इसी प्रकार का वीडियोज लाएंगे, जिससे क्या होगा कि आपको अंग्रेजी में बात करने में बहुत आसानी होगा और आप भी अंग्रेजी में बात करना बात करना शुरू कर दें।